अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे। तो अभी बाज़ार जा रहे हैं हम लोग, थोड़ी बहुत shopping करनी है। और ये मिरर ना कल थोड़ा सा गंदा, और अभी जा रही हूँ shopping करने क्योंकि मैंने लेना है <laughs> क्योंकि मैंने अपना लेना है मेहंदी का ड्रेस, वलीमे का ड्रेस, बारात के सैंडल्स लेने हैं, शूज़ लेने हैं और ज्वेलरी लेनी है और कुछ कपड़े चेंज करवाने हैं क्योंकि वो गलत आ गए थे। तो अभी हम चलते हैं, बहुत लेट हो गया है, बहुत देर हो रही है, तो बाय बाय। और ये कल मैंने ना जो फेशियल वगैरह करवाया था तो उसकी वजह से कुछ कहीं कहीं एक्नी वगैरह बहुत ज़्यादा पहले ही हो रही थी, ऊपर से ये ज़ख़म हो गया यहाँ पे और कुछ और ज़्यादा एक्नी हो गई है। खैर ये भी होनी थी, मुझे पता था ये होगी। तो अभी हम बस घर से निकले हैं, डेढ़ बजे थे तो घर से निकल गए। और यहाँ पर ना अंडरपास बन रहा था और ये फाइनली बन गया। इतने मज़े का ये बना है ना, पता नहीं क्यों मुझे अंडरपास वाली जगह जो है ना वो बड़ी मज़े की लगती है। तो खैर हम लोग बाज़ार के लिए निकले और ताई अम्मी ने हमें पहले ही बता दिया था आज के बाज़ार में बहुत रश है क्योंकि वो सुबह ना डॉक्टर के गई थी तो इस वजह से बहुत ज़्यादा रश था वाकई। ये यहाँ पे हम लोग सिक्स रोड के पास, नहीं सिक्स रोड नहीं है, ये मेट्रो वाली साइड है ना, तो यहाँ पे इसके पास इतना यहीं से रश शुरू हो गया था। ऊपर से मंडे था और स्कूल कॉलेजेस का की वजह से इतना ज़्यादा रश और हर तरफ ना मतलब कि वो भी था बैंक और उसका लंच ब्रेक भी था, बैंक्स वगैरह भी यहाँ पे होते हैं ना, ऑफिसेस काफ़ी ज़्यादा, तो उनकी भी लंच ब्रेक थी, तो इस वजह से खैर इस टाइम रश अच्छा खासा हो जाता है। तो सबसे पहले हम पापा की शॉप पे आ गए क्योंकि मेरे भी कुछ ड्रेसेस रह, तो मामा और बहनों ने तो बिल्कुल भी अभी shopping नहीं की थी और उन्होंने भी अपने सारे ड्रेसेस लेने थे। तीन चार दिन का तो हमारा फंक्शन होता है, मायो मेहंदी अलग अलग ये दो फंक्शंस होते हैं, फिर बारात होती है और फिर जाके वलीमा होता है। तो इस तरह के ड्रेसेस थे, हम लोगों ने ये लेने थे और बस हम उसी का देख रहे थे। पापा की शॉप पे हमें खैर बैठे हुए काफ़ी टाइम हो गया क्योंकि एक दफ़ा हम ड्रेसेस देखना शुरू करें ना हर मतलब कि इवेंट के हिसाब से ये कलर होना चाहिए वो होना चाहिए, तो काफ़ी देर हमें यहीं पे शॉप पे लग गई थी। तो मुझे एक ड्रेस लेना था तो ताया अबू मुझे दिखा रहे थे कि ये हमारे पास ना नया स्टॉक आया है तो तुम ये देखो, तुम्हें तुम पर ना ये अच्छा लगेगा। तो बस वो मुझे यहाँ पर अभी यही दिखा रहे थे। और इसके बाद हमने ना ज्वेलरी भी लेनी थी, मेरी ब्राइडल बेडशीट थी वो भी देखनी थी और इसके अलावा बहुत सारी चीज़ें भी देखनी थी मुझे प्रॉपर अपनी मतलब कि जो मुझे अपने एक्स्ट्रा जूते वगैरह भी लेने थे ना, कैजुअल के और ब्राइडल के और बैग्स लेने थे, सब कुछ मुझे यहीं से लेना था। तो फाइनली हम यहाँ से अपनी shopping जो है वो कंप्लीट करके इसके बाद हम लोगों ने ज्वेलरी लेनी थी तो ये अभी तक ड्रेसेस ही हमारे डिसाइड <laughs> नहीं हो रहे थे। तो फाइनली फटाफट से बस किए और इसके बाद भी घर ला के इतनी दफ़ा ड्रेसेस हमने चेंज करवाए हैं ना, क्योंकि वहाँ पे ऑरेंज सी लाइट थी तो वो कलर्स का इतना ज़्यादा पता भी नहीं चलता था। तो मुझे अपनी फ़ाइनल जो है वो ब्राइडल ज्वेलरी भी सारी आज ही फ़ाइनल करके जानी थी। ए टू ज़ी जो shopping थी ना मेरी आज वो होनी थी कपड़ों के अलावा। तो बस मैं अभी वही यहाँ पर देख रही थी कि क्या चीज़ अच्छी लगेगी, क्या सूट करेगा। इवन मैं अपनी ना जो शर्ट थी वो भी साथ लेकर आई थी कि मैं उसके ऊपर रख कर देखूँगी कि मुझे उसके साथ क्या क्या चीज़ें अच्छी लग रही हैं। तो खैर मैंने काफ़ी ज़्यादा ज्वेलरी ले ली थी, लेकिन कुछ मैंने फिर जो उसकी माला थी ना वो सूट नहीं की तो वो मैंने बाद में वापस करवा दी। तो साथ हमारे यहाँ पर ना छोटा भाई था, उसको यहाँ का बाज़ार का ना सबका पता है कि कहाँ से क्या चीज़ सही में मिल जाएगी ना, मतलब कि रीज़नेबल भी और क्वालिटी वाइज भी अच्छी मिल जाएगी। तो वो हमारे साथ था और वो कह रहा था कि तुम लोग जल्दी करो, तुम लोग कर क्या रहे हो ना, मतलब कि एक चीज़ तुम लोग इतने पीसेस खुलवा खुलवा के रख रहे हो। हम लोग अब देख रहे थे भाई क्या चीज़ सूट करेगी और वो किस तरह की है, क्योंकि एक का एक मेरे साथ ऐसा भी हुआ है कि एक पीस ना बीच में से वो ज्वेलरी का वो टूटा भी हुआ था, ख़राब भी था, तो उसी वक्त एहतियातन ये चीज़ देखनी पड़ती है, बिना देखे ले आओ फिर बाद में वो इशू चेंज करवाने का, और डांट भी बड़ी पड़ती है इस वजह से कि उस वक्त क्यों नहीं चेक की है। तो बस shopping करते करते हम लोग यहाँ पर स्टॉल्स पे भी जो है वो जूते वगैरह शूज़ वगैरह देख रहे थे, तो जिसको जो पसंद आ रहा था भाई वो वहीं पे खड़ा होकर अपनी चीज़ ले लेता था, क्योंकि बार बार ना आगे पीछे आने नहीं हो रहा था। तो इसीलिए जहाँ पर जो चीज़ हमें रीज़नेबल नज़र आती थी, बाज़ार में यही फ़ायदा होता है कि आप लोग को ना जहाँ जो चीज़ स्टॉल पे रीज़नेबल मिलती है भाई वो ले लो वहाँ पे खड़े होकर। तो फिर हमें भूख लग गई थी, तो यहाँ पर ना चाट वगैरह थी, बैठने की भी जगह थी, बड़ा अच्छा यहाँ पे सिटिंग एरिया था। पहले ये ना काफ़ी छोटा सा था और इतना रफ़ सा था ये एरिया। मैं यहाँ पे एक दफ़ा आई हुई हूँ, तो अभी खैर इन्होंने काफ़ी बड़ा और इतना अच्छे से बनाया हुआ है ना, यहाँ पे बेंच बने हुए हैं और अंदर बहुत अच्छा सिटिंग एरिया है। फ्रंट पे इन्होंने यूँ यहाँ पे ये चाट वगैरह इनकी बनती है इस तरह ट्रे में, और आगे बैठ कर बैठने की जगह है जो मैं अभी आपको दिखाती हूँ, ये ऐसे यूँ यहाँ पे बैठने की जगह थी, तो हम लोग यहाँ पर बैठे हुए थे और चाट वगैरह एंजॉय कर रहे थे। बड़े मज़े की है इसकी चाट। बाज़ार में आओ तो ये चीज़ें ना खाओ फिर कैसे हो सकता है। और ये यहाँ पे ना किसी से बहन यहाँ पर ये चूल्हा था इलेक्ट्रिक, इसका पूछ रही थी। और ये मुझे ना दुपट्टा भी चाहिए था निकाह के लिए, क्योंकि मेरा जो निकाह था वो मेहंदी वाले दिन ही होगा, इस वजह से मुझे ये भी चाहिए था। और यहाँ पे मुझे हैंड बैंड्स जो होते हैं माशाल्लाह वाले, मुझे वो भी नज़र आए तो मुझे वो इतने अच्छे लगे, तो मैंने फिर वो भी दो अपने लिए ले लिए कि मैं वो भी पहन लूँगी और अपने फियांसे को भी किसी तरह पहनवा दूँगी। मुझे नहीं लगता खैर वो पहनेंगे या नहीं, तो किसी तरह उनको भी थोड़ी देर के लिए पहनवा दूँगी। और ये हम आगे थे, मेरा जो है मेन बारात वाले दिन के लिए सैंडल्स लेने थे, तो मैंने काफ़ी इतने पीसेस मैंने खुलवा कर देखे ना, क्योंकि कोई भी कंफर्टेबल नहीं था, या तो मेरे एंकल में उसकी वजह से पेन शुरू हो जाएगा मुझे ये लग रहा था, यहाँ आगे टोज़ पे बहुत ज़्यादा फोर्स लग रही थी, उसको चलने में इतना पाँव थक रहा था, क्योंकि मेरा जो बारात का फ़ंक्शन है ना वो बहुत बहुत लंबा है, तो मुझे इस हिसाब से कोई सही सा जूता लेना था। खैर यहाँ से फाइनली पसंद कर लिया, क्योंकि इतने पीसेस यहाँ पे खुलवाए थे ना, और अगर मैं ना यहाँ से कुछ लेकर जाती तो मुझे बहुत अफसोस होना था कि मैंने यहाँ से कुछ भी नहीं लिया। तो अभी भी यहाँ पर ना मैं पहन कर चल कर देख रही थी, क्योंकि मैं जब भी लेती हूँ ना ज़्यादा वो मतलब कितनी ज़्यादा हील नहीं लेती हूँ, मुझे पेंसिल हील्स इस तरह की मुझे पसंद नहीं है। अभी बड़ी मुश्किल से मैंने एक साल ही हुआ है हील्स पहनना स्टार्ट की हैं, क्योंकि मुझे ना पाँव में बड़ा दर्द सा शुरू हो जाता है एंकल पे, जो सही बात है, पता नहीं कैसे लड़कियाँ हील वगैरह पहन लेती हैं। अभी मजबूरी है पहनने की, तो अभी थोड़ी बहुत तो पहननी पड़ेगी। एक ही हील लिया मैंने, इसके अलावा मैंने कोई ऐसा जूता नहीं लिया जिसकी हाई हील हो, बस नॉर्मल सी हील्स वाले लिए हैं। तो इसके बाद हमने वापस जाना था वहाँ पे बट मार्केट में, क्योंकि वहाँ पे ऊपर प्लाज़ा जो है ना, वहाँ कॉस्मेटिक्स वगैरह का पूरा प्लाज़ा, तो मुझे लेंस लेने थे, सारा कॉस्मेटिक लेना था, बैग्स लेने थे, ज्वेलरी ज्वेलरी बॉक्स लेने थे और कॉस्मेटिक्स के लिए भी एक बॉक्स लेना था। तो ये सब चीज़ें मुझे काफ़ी सारी लेनी थी, तो उस वजह से हमें फिर वापस वहाँ पे जाना पड़ा और वहाँ पे हमारी ना चीज़ें भी पापा के पास ही हम रखवा कर आए थे, क्योंकि इतनी लेके आगे हम मोती बाज़ार तक जाते हो, इतना चलना पड़ता है ना घूम घूम के, मेरा तो दिमाग ख़राब होने लग गया था, थक गई थी बहुत ज़्यादा एक्चुअल में। इतना दिन को मतलब कि चलने नहीं होता है भाई इतना बाज़ार में, और हमें कोई रात के आठ बज गए थे। इसीलिए मैंने इसके बाद व्लॉग नहीं बनाया, क्योंकि मुझसे और व्लॉग भी नहीं बन रहा था, मैं बहुत ज़्यादा थक गई थी। और फाइनली हम लोग आठ बजे घर पहुंच गए। तो अब यहीं पे मैं अपने व्लॉग को जो है वो एंड करती हूँ। होप सो आज का व्लॉग आपको अच्छा लगा होगा, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और शेयर भी कीजिएगा।